शिक्षक छात्रों की जिंदगी में बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारी निभाते हैं। वे बच्चों के वर्तमान और भविष्य को एक सफल सांचा देने का कार्य करते हैं, जिसके लिए शिक्षक का अपने छात्रों को मार्ग से भटकने पर उन्हें वापसी उसी मार्ग पर लाने का पूरा अधिकार होता है। लेकिन Pakistan में एक शिक्षक का अपने भटके छात्र को सही रास्ते पर वापस लाना शिक्षक पर ही भारी पड़ गया, जहां एक छात्र ने क्रोध की अग्नि में अपने हिंदू शिक्षक पर ऐसा झूठा आरोप लगाया जिसने उस हिंदू शिक्षक की जिंदगी बर्बाद करके रख दी। तो चलिए आपको बताते हैं कि क्या है पूरा मामला। नमस्कार, मैं Himanshi Rajput और आप देख रहे हैं Media Darbar. मंगलवार को Pakistan के सिंध प्रांत से एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है, जिसमें एक शिक्षक को प्रांत की अदालत ने ईशनिंदा के झूठे आरोप में 25 साल की कैद और 50,000 रुपए का जुर्माने की भरपाई की सजा सुनाई है। हिंदू शिक्षक नौतन लाल विचाराधीन कैदी के तौर पर 2019 से जेल में बंद है। उनकी जमानत याचिका को भी 2 बार खारिज किया जा चुका है। आपको बता दें कि एक निजी स्कूल के हिंदू शिक्षक नौतन लाल पर मोहम्मद एहतेशाम नाम के एक छात्र ने उर्दू कक्षा के दौरान पैगंबर मोहम्मद का अपमान करने का आरोप लगाया था, जिसके चलते नौतन लाल को सितंबर 2019 में सोशल मीडिया पर एक video viral होने के बाद गिरफ्तार किया गया था, जिसमें एक छात्र ने आरोप लगाया था कि हिंदू शिक्षक ने पैगंबर के खिलाफ ईश निंदा की थी। मीडिया रिपोर्ट्स के माध्यम से जानकारी मिली है कि छात्र मोहम्मद एहतेशाम ने Pakistan की अदालत में अपना झूठ कबूला, लेकिन कोर्ट ने इस बात पर विचार नहीं किया और नौतन लाल को दोषी ठहराया। साथ ही आपको बता दें कि छात्र द्वारा लगाए गए झूठे आरोप के बाद घोटकी के निवासियों द्वारा हिंसा और तोड़फोड़ की गई। साथ ही सड़कों पर विरोध प्रदर्शन किया गया, जिसके चलते स्कूल और क्षेत्र के एक हिंदू मंदिर को भी नुकसान पहुंचा था। पुलिस ने स्थिति को नियंत्रण करने के लिए नौतन लाल को Pakistan दंड संहिता के अनुच्छेद 295C के तहत गिरफ्तार कर लिया था, जिसके बाद शिक्षक और छात्र दोनों से ही इस घटना के बारे में पूछताछ की गई। तब उस छात्र ने आरोपी की पुष्टि की थी कि नौतन लाल ने पैगंबर के जीवन और दो पवित्र शहरों के बीच यात्रा पर एक पाठ के दौरान उनका अपमान किया था। लेकिन जैसे ही ये मामला सोशल मीडिया और Pakistan में बड़े पैमाने पर फैल गया, वैसे ही मोहम्मद एहतेशाम ने ट्वीट कर कबूल किया कि उसने झूठ बोला था। उसने ट्वीट में लिखा था कि नौतन सर ने ऐसा कुछ नहीं बोला था, मुझे तो सिर्फ पार्ट याद नहीं था, तो उन्होंने मुझ पर थोड़ा गुस्सा किया, फिर मुझे बहुत गुस्सा आया तो मैंने ऐसे ही वीडियो बना दी। मुझे माफ़ कर दे, मुझे नहीं पता था कि बात इतनी बढ़ जाएगी। नौतन सर मुझे माफ़ कर दे, प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ना करें, ये सब झूठ है। गौरतलब है कि Pakistan में ये पहली घटना नहीं है। पहले भी धर्म और पैगंबर के नाम पर कई लोगों की हत्या की गई है या दर्दनाक सजा दी गई है। जैसे 2021 में पैगंबर मोहम्मद के अपमान के आरोप में Pakistan में एक हिंसक भीड़ द्वारा एक श्रीलंकाई व्यक्ति को बर्बरता से मौत के घाट उतार दिया था।
ऐसा कृत्य उस वक्त भी निंदनीय था और आज भी निंदनीय है। Pakistan की कोर्ट जानबूझकर उस हिंदू शिक्षक को निशाना बना रही है। जब उस छात्र ने अपना झूठ कबूल लिया था तब भी उस शिक्षक को बिना किसी ठोस सबूत के इतनी बड़ी सजा सुना दी। ये बहुत ही शर्मनाक घटना है। Pakistan की तरह उसकी न्यायपालिका भी अल्पसंख्यक हिंदुओं को निशाना बनाती है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहें Media Darbar. धन्यवाद।